इंटरनाशनल हाई एंड ब्राइंड गैस को अपना नया मॉडल मिल गया है और ये नया मॉडल कोई और नहीं बल्कि ली ह्योरी है On March 28th, Guess unveiled its latest campaign, Timeless Denim, with the brand's new model, Lee Hiyori. The singer displayed her natural and effortless aura in iconic styles. ऐसा नहीं है कि Lee Hiyori's brand को अकेले ही अंडॉस करेंगी. Lee Hiyori के साथ singer-based Suzy B's band को equally promote करेंगी. हाला कि Suzy's brand के साथ सालों से जुडी हुई है. Well, आपको बता दे कि Lee Hiyori का Guess के साथ जब से नया teaser release हुआ है. तब से Lee Hiyori's visuals have been praised for their chic denim look, along with the fact that it is the first time in 15 years that the iconic model and the brand have met. In the Timeless Denim campaign, which means the value of timeless denim, इस campaign की theme ये साथ दर्शाती है कि इस साल denim को लेकर क्या styling की जा सकती है. From dressy styling, using a denim bustier, to casual styling with loose white fit denim pants and simple tops. ये दिखाता है कि denim को भी कितने trending styles में दिखाये जा सकता है. ये सारे products जो Lee Hiyori ने अपने campaign में दिखाये हैं, वो सारे products 28 March से ही Guess के showroom में available हो गए है. पहले सीलीन ने अपना Global Ambassador चेंज किया और अब Guess ने. आन्यूगासे हो, मैं हुशिल पी और आज Coffee with Korea में trending के साथ साथ देखिए इस हफते की सबसे controversial ख़बर. वेल, रूजून यॉल और हान सोही की लव स्टोरी शूरू होते ही controversy में फच गई. अभी तो दोनों हवाई में जेच करते हुए पाए गए थे. उसके बाद ऐसा क्या हुआ कि हान सोही ने एक लेटर लिखकर रूजून यॉल की एक्स गर्फरेंड को लतार लगा दी. जानते हैं उसकी एक्स गर्फरेंड कौन है? हायरी. और ये सब कुछ हुआ सोशल मीडिया पर. हान सोही ने तो भाई क्या गजब का नोट लिखा था? आप देखेंगे तो आप शौक में आ जाएंगे और आपको हसी भी आएगी. तो क्यों ना ये खबर देखिए? ये खबर तो हमने आपको बताई थी कि रियू जुन योल और हान सोही को हवाई में स्पॉट किया गया था. खबर ये भी उड़ी कि दोनों के बीच में पिछले साल से ही कुछ चल रहा है. जैसे ये खबर लिख हुई थी साथ में ये कॉट्रोवर्सी भी सामने आने लगी थी कि रियू जुन योल ने अपनी गर्डफरेंड येरी को नई वाली गर्डफरेंड के लिए छोड़ दिया है. हालात ये हो गए हैं कि लोगों ने हान सोही को इनके ब्रेक अप के लिए ब्लेम करना शुरू कर दिया है. लेकिन अब पानी सर के उपर से निकल गया है. तो हान सोही ने सोशल मीडिया पर एक लंबा सा नोट लिखकर येरी को खूब लतार लगाए. उन्होंने अपने लेटर में साफ कहा कि जब हीरी का ब्रेक अप रियू जुन योल से पहले ही हो गया था तो अब इस मसले को वो क्यों हवा दे रही है? हान सोही ने अपने लेटर में लिखा कि I can't stand these fake allegations any longer. I chased my happiness and now I am here. साथ ही हान सोही ने अपनी चिठी के जरिये ये भी बताने की कोशिश की कि जब उन दोनों का ब्रेक अप हुआ तो हान सोही रियू जुन योल को जानती तक नहीं थी. The exact date that we met was November 2023. यही नहीं, हान सोही इस बात से भी बेहत गुसे में है कि जिस एक कॉमन इंसान की वज़े से इतना बवाल हो रहा है, यानि कि रियू जुन योल उसने भी अभी तक सामने आकर कोई clarification नहीं दिया है. कम से कम रियू जुन योल सामने आकर पूरे मामले को सुलचा सकते थे और पब्ली के लिए बता सकते थे. उनका और येरी का breakup कब हुआ? हान सोही ने लिखा कि, I'm frustrated that a person directly involved in this is staying silent. This means that I might be writing this having been fooled by his lies and that he did leave you for me. हाला कि हान सोही ने बाद में अपने पोस्ट डिलीट कर दिये, बर तब तक ये पोस्ट वाइरल हो चुकी थी. उसके बाद से ही हान सोही के फैंस उनके support में उतर आए. Fans asked why हान सोही was receiving hate while alleging that all she did was date a man only to be labelled a home record and be attacked by the fans for her boyfriend's ex. रू जुनियोल अहाईरी के ब्रेकप के चकर में बेचारी हान सोही फस गई. वैसे मुझे लगता है इसमें गल्ती रूजुनियोल की ही है. कम से कम उनको तो सामदे आना चाहिए था और clarification देना चाहिए था कि भाई ये जो सब कुछ हो रहा है, ये हो क्यों हो रहा है? क्योंकि दोनों ने अभी तक अपने ब्रेकप का रीजन नहीं बताया, ब्रेकप कब हुआ, कैसे हुआ, ये भी नहीं बताया. अब इसी बात को लेकर जो सोशल मीडिया पे सारा बवाल चल रहा है, उससे हांसो ही काफी नाराज है. ये तो वही बात हो गई, कि the apple of one's eye suddenly became the rotten apple. मज़दार बताया ना मेरे आपको? वैसे आपल से याद आया, क्या आप जानते हैं, आपल को को और लाइंग्वेज में क्या कहते हैं? सोचिये, सोचिये, थोड़ा से दिमाग लगाईए, बहुत सारे के रामान में आपने ये सब सुना होगा, बट शायद अभी आपको याद मी आ रहा है, पर मैं आपको बताती हूँ कि apple को Korean language में बोलते हैं सागवा, और अगर आपको बोलना है banana, तो ये काफी simple है, क्योंकि banana word जो है English से बनाए गया है, और Koreans भी इसको English स्टाइल में ही बोलते हैं, तो बनाना को Korean में बोलते हैं, बनाना, और मैंगो को मांगो, है ना इंट्रेस्टिंग? Netflix पर एक ड्रामा आजकल काफी चल रहा है, नाम है Queen of Tears, शो में मुख्य किरदार में दिख रहे हैं Kim So Hyun, जिनको आपने It's Okay to Not Be Okay में भी देखा होगा, ये लंबे समय के बाद सिल्वर स्क्रीन पर वापसी कर रहे हैं, और सुनने में आया है कि इन्होंने शो के लिए 800 मिलियन won, which is approximately 5 करोड लिये हैं, वो भी पूरे शो के लिए नहीं, बलकि पर एपिसोड 5 करोड चार्ज किये हैं, हाला कि उनकी एजनसी ने इस खबर से इंकार किया है और का है कि ये सब अफ़वा है, The initial rumors originated from a report by the Korean news outlet, News Sen, which claimed that a multiple production company representatives had confirmed Kim So Yoon's high fee, और इस report के मताबिक, अक्टर ने पूरे 16 एपिसोड के लिए 80 करोड चार्ज किये हैं, आपको बता दे हैं कि इस पूरे शो, Queen of Tears का total budget 2500 करोड था, which means Kim So Yoon's fee alone would have cost the production team almost a third of the total budget, ये खबर कितनी सच है और कितनी नहीं, ये तो Kim So Yoon की agency ही बता सकती है, और एक और report के मताबिक, Kim So Yoon को उनकी previous series, One Ordinary Day के लिए कुल 18 करोड रुपे दिये गए, However, the reports of his exorbitant fee in the Queen of Tears have now been dismissed by its production team, हाला कि उन्होंने actual amount तो नहीं बताया, पर हाँ, ये ज़रूर हिंट दिया है कि Korean standard के हिसाब से actor की fees 1.2 to 1.3 times increase किया गया है, खेट, fees इन्होंने जाहे जितनी भी charge की हो, लेकिन सचाई तो ये है कि मार्च में release हुई series, उन series का हिस्सा बन गई है, जिसने शुरुआत ने खूप TRP बटोरी, लोगों को मजा भी आया, लेकिन जैसे जैसे कहानी बढ़ती हुई दिखी, लोगों ने देखना छोड़ दि अरे वेट, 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 मेरा जाने का समय नहीं है, एक मिनट ओर दे दीजे, बस आप मुझे आप से एक मिनट ओर बात करने है, मुझे ये बताना है कि भई ये आकरी series नहीं है, जिसको मार्च में लोगों ने रिजेक्ट किया है, इस category में the impossible air, doctor slum, wedding impossible, captivating the पर चिकन नगेट्स भी शामिल है वैसे अगर आपको इंटरेनिंग लगे बस यह की बोलना था मुझे आपसे लेकिन हाँ अगर आप हमारे शो में कुछ और इंटरेन्मेंट चाहते हैं कुछ ऐसी चीज चाहते हैं जो कि हम आप चाहते हैं कि हम उसे डिसकस करें कुछ ऐसे ट मेसेज कर सकते हैं आप हमें इंस्टाग्राम कर सकते हैं डियम कर सकते हैं आप हमें कहीं पर भी मेसेज कर सकते हैं हम सभी मेसेज को पढ़ते हैं और सब के जवाब देते हैं तो बस मुझे इतना ही कहना था अब आप जा सकते हैं क्योंकि मेरा भी जाने का वक्त आ गया है ब श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत